नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है chitwan live learning पर। आज मैं आपके सामने बुद्धि के सिद्धांत से संबंधित वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और वेरी important notes लेकर आई हूँ, जो आपकी यूपी टेट, सी टेट, नेट की परीक्षाओं के लिए लाभकारी साबित होंगे। तो सभी स्टूडेंट्स से उम्मीद करती हूँ कि वो पूरी वीडियो देखें ताकि आपका हर एक नोट, हर एक क्वेश्चन जो है वो क्लियर हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बुद्धि के सिद्धांत। स्टार्ट करते हैं बुद्धि के सिद्धांत। सिद्धांतों में स्टूडेंट आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि यहाँ पर सिद्धांत हेडिंग पड़ा हुआ है और यहाँ पर है प्रतिपादक, यानी कि बुद्धि के सिद्धांत कि हम किस सिद्धांत की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला सिद्धांत है हमारा एक खंड का सिद्धांत। एक खंड के सिद्धांत के जो प्रतिपादक है स्टूडेंट वो है अल्फ्रेड बिने, जो फ्रांस के मनोवैज्ञानिक हैं। ठीक है, इनके जो सहयोगी थे वो थे टर्मन और एबिंगहॉस, और उसके अलावा स्टर्न महोदय ने भी बुद्धि का एक खंड का सिद्धांत दिया है, यानी कि एक खंड के सिद्धांत का समर्थन ये करते हैं। इसके अलावा क्वेश्चन आ सकता है आपका एग्जाम में कि बुद्धि के एक खंड के सिद्धांत के अन्य नाम कौन-कौन से हैं, जो वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा फास्टली लेंगे स्टूडेंट। जो बुद्धि के एक खंड के सिद्धांत के अन्य नाम कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहले है एक तत्व सिद्धांत। ठीक है, दूसरा एक शक्ति सिद्धांत, बुद्धि का प्राचीन सिद्धांत, क्योंकि सबसे पहले इसी सिद्धांत को बुद्धि के नाम से दिया गया था। देन उसके बाद बुद्धि का प्रथम सिद्धांत के नाम से भी ये जाना जाता है और इस सिद्धांत को निरंकुशवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि निरंकुशवादी सिद्धांत का संबंध किस सिद्धांत से है, तो उसका सीधा संबंध बुद्धि के एक तत्व सिद्धांत से है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है इसके महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में कि बिने ने माना है कि बुद्धि एक, एक तत्व का खंड है जिसका विभाजन नहीं किया जा सकता। ठीक है, बुद्धि, बिने ने बुद्धि को निर्णय की योग्यता माना है, टर्मन ने विचार करने की योग्यता माना है और स्टर्न ने नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता माना है। ऐसा एग्जाम में महत्वपूर्ण तथ्य के रूप में मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है कि निर्णय करने की योग्यता जो है बुद्धि को किसके द्वारा माना गया, तो वो माना गया है बिने के द्वारा। ठीक है, विचार करने की योग्यता टर्मन महोदय ने माना है और स्टर्न ने नवीन परिस्थितियों में समायोजन करने की योग्यता बुद्धि को कहा है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सिद्धांत। दूसरा सिद्धांत की चर्चा कर लेते हैं। दूसरा नंबर है आपका, दूसरा नंबर है द्वितत्व सिद्धांत। द्वितत्व सिद्धांत में क्या आ जाता है? द्वितत्व सिद्धांत जिसे बाई फैक्टर थ्योरी भी कहते हैं, इसके प्रतिपादक जो थे वो थे स्पेयरमैन, जिन्होंने 1904 में ये दिया था। महत्वपूर्ण तथ्य इसके अंदर है, बुद्धि की संरचना को दो कारकों में माना है। इन्होंने बुद्धि को दो जो है उसके फैक्टर माने हैं। पहला है उसका सामान्य बुद्धि और दूसरा है विशिष्ट बुद्धि। सामान्य बुद्धि और विशिष्ट बुद्धि। सामान्य कारक जन्मजात होते हैं। देखिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हम देख लेते हैं कि सामान्य कारक जन्मजात होते हैं और विशिष्ट कारक जो है वो अधिकांशतः अर्जित होते हैं। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सामान्य कारक से आप क्या समझते हैं, यानी कि स्पेयरमैन के सामान्य कारक किस प्रकार के होते हैं, यानी कि वो शक्तियाँ जो बच्चों को जन्म से प्राप्त होती हैं वो सामान्य कारक कहे जाते हैं, और विशिष्ट शक्तियाँ जो होती हैं, विशिष्ट कारक या विशिष्ट फैक्टर्स जो होते हैं बुद्धि के, वो होते हैं जो बच्चे अर्जित करते हैं। सामान्य फैक्टर्स से आप ये भी समझ सकते हैं कि जो क्वालिटी ज़्यादातर कॉमन लोगों में पाई जाती है वो सामान्य फैक्टर्स होते हैं, और जो क्वालिटी यानी कि बुद्धि की जो विशेषताएँ जो हैं कुछ बच्चों में स्पेशल होते हैं, जैसे गाने की योग्यता हर एक बच्चे के अंदर नहीं होती, हर एक बच्चा डांस में स्पेशल नहीं होता, यानी कि एक ऐसी योग्यता जो उस बालक को, उस व्यक्ति को स्पेशल बनाती है वो विशिष्ट योग्यता होती है, और जो सभी व्यक्ति के अंदर जो योग्यता जो है जो कॉमन होती है वो सामान्य योग्यता कही जाती है। नेक्स्ट आ जाता है आपका त्रिकारक बुद्धि का सिद्धांत। त्रिकारक बुद्धि का सिद्धांत के प्रतिपादक भी स्पेयरमैन महोदय हैं। इनके महत्वपूर्ण तथ्य हैं स्टूडेंट्स की स्पेयरमैन ने 1904 में अपने पूर्व बुद्धि के सिद्धांत द्विकारक सिद्धांत में संशोधन करते हुए एक कारक और जोड़कर बुद्धि के त्रिकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया। यानी कि पहले इनके सामान्य कारक था, विशिष्ट कारक था, अब इन्होंने त्रिकारक में एक फैक्टर को और जोड़ दिया गया है। वो कौन कौन वो कौन सा फैक्टर है? सबसे पहला सामान्य, विशिष्ट और उसके बाद समूह, यानी कि तीसरे फैक्टर के उन्होंने समूह कारक में जोड़ दिया है। अब देखिए क्या है इसमें नोट आया हुआ है कि समूह कारक स्वयं अपने आप में कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रखता, बल्कि विभिन्न विशिष्ट व सामान्य कारकों के मिश्रण से बनता है। तो इसमें यहाँ पर यह है कि जब विशिष्ट फैक्टर और सामान्य फैक्टर दोनों फैक्टर जो हैं वो साथ में मिल जाते हैं तो उसी फैक्टर को उसके बाद जो वो विशिष्टीकरण होता है उसी को उन्होंने समूह कारक कहा है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं।
नंबर थ्री है स्टूडेंट्स बहुकारक बुद्धि का सिद्धांत, यानी कि नेक्स्ट है बहुकारक बुद्धि के सिद्धांत। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बहुकारक बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया, तो उसके प्रतिपादक थे एडवर्ड थॉर्नडाइक। ठीक है, सिद्धांत के अन्य नाम थे, इसे बालू का सिद्धांत और परमाणुवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। बालू का सिद्धांत इन्होंने इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि बुद्धि के बहुत सारे फैक्टर्स इन्होंने बताए हैं कि जिस तरह से जो बुद्धि है, मान लीजिए ये बालक की या किसी भी व्यक्ति की बुद्धि है, तो इसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स मिलकर जो है आपके जो मानसिक प्रक्रियाएँ हैं उनकी संरचना करते हैं। जैसे खाने की योग्यता किसी के अंदर होती है, किसी के अंदर बोलने की योग्यता होती है, किसी के अंदर सुनने की अच्छी कैपेसिटी होती है, किसी के अंदर डांस की अच्छी योग्यता होती है, किसी के अंदर गाने की अच्छी योग्यता होती है। यानी कि हर एक काम जो है बुद्धि का, जो मस्तिष्क के अंदर बहुत सारे फैक्टर होते हैं, वो हर एक जो फैक्टर है आपकी हर एक क्वालिटी को डिनोट करता है। तो इसीलिए उसे बालू का सिद्धांत, यानी कि बुद्धि जो है बहुत सारे कणों का जो है मिश्रण कही गई है, इसलिए इसे बालू का सिद्धांत भी कहा जाता है। दूसरा, इसे परमाणुवादी सिद्धांत भी इसलिए कहा गया क्योंकि बुद्धि के जो, जो बुद्धि है, जो हमारा पूरा ह्यूमन बॉडी है, वो विभिन्न प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है, इसलिए इसे बुद्धि का परमाणुवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका महत्वपूर्ण तथ्य क्या है इसके अंदर। महत्वपूर्ण तथ्य में देखिए कि थॉर्नडाइक के अनुसार किसी भी मानसिक कार्य के लिए विभिन्न कारक एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। ठीक है, दो कारकों दो प्रकार के कारकों का उल्लेख यहाँ पर किया गया है। सबसे पहला है मूल कारक, जो मेन मूल कारक है, यानी कि मूल कारकों में मूल मानसिक योग्यताओं को सम्मिलित किया है। ये योग्यताएं हैं जैसे शाब्दिक योग्यता, यांत्रिक योग्यता, स्मृति योग्यता, तार्किक योग्यता, भाषण देने की योग्यता आदि। इस तरह की जो योग्यता है उन्हें मूल कारक के अंतर्गत थॉर्नडाइक महोदय ने रखा है। दूसरा है सर्वनिष्ठ कारक। सर्वनिष्ठ क्या कारक क्या होता है, जो कॉमन फैक्टर होते हैं। कॉमन फैक्टर यानी कि वे कॉमन, कॉमन क्वालिटी जो सभी ह्यूमन बीइंग के अंदर पाई जाती है, जो सभी लोग जिस कार्य को करते हैं, जो कॉमन फैक्टर जिस कार्य को करते हैं, वो सारी क्वालिटी जो है वो कॉमन फैक्टर के अंदर आ जाती है। नेक्स्ट आ जाता है स्टूडेंट्स आपका समूह कारक बुद्धि का सिद्धांत। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि समूह कारक बुद्धि का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया, तो इसके जो प्रतिपादक क्या था वो थे थर्स्टन महोदय, यानी कि थर्स्टन ने बुद्धि के समूह कारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। महत्वपूर्ण तथ्य इसमें देख लेते हैं कि थर्स्टन ने अपने सिद्धांत को को कारक विश्लेषण के आधार पर प्रस्तुत किया। क्वेश्चन ये पहले बना भी हुआ है कि कारक विश्लेषण का का बुद्धि का सिद्धांत जो है किसके संबंधित है या किससे संबंधित है, तो वो थे थर्स्टन महोदय। ठीक है, ये क्या कहते हैं कि दो या अधिक मूल कारक एक समूह का निर्माण करते हैं। ये कह रहे हैं कि समूह कारक इन्होंने क्यों कहा बुद्धि को, ये कह रहे हैं कि दो कारक, कोई भी दो फैक्टर या दो से अधिक ज़्यादा जो फैक्टर्स हैं वो मिलकर समूह का निर्माण करते हैं, इसलिए इन्होंने बुद्धि को समूह कारक बुद्धि का सिद्धांत कहा है। दो फैक्टर में इन्होंने क्या क्या बताया है। सबसे पहला है स्टूडेंट मौलिक कारक। मौलिक कारक को इन्होंने बताया है कि मौलिक कारक होते हैं, उन मौलिक कारक के अंदर कौन कौन से फैक्टर काम करते हैं, वो है सबसे पहला है अंकिक योग्यता, यानी कि कोई भी व्यक्ति जो है अंक गणित में जो है, अंकों के ज्ञान में जो है उसकी क्वालिटी जो है उसमें अच्छी होती है तो उस व्यक्ति को अंकिक योग्यता के अंतर्गत रखा है। दूसरा होता है प्रत्यक्षीकरण की योग्यता। प्रत्यक्षीकरण यानी कि जब किसी, कोई भी व्यक्ति किसी को देख लेता है तो उसके अंदर किसी भी चीज़ को प्रत्यक्ष रूप से देखना, उसको भापना, उसको समझने की जो योग्यता होती है वो जो कारक है वो मौलिक कारक के अंतर्गत आता है। शाब्दिक योग्यता यानी कि बोल, जिसका बोलचाल जो है, जिसके शब्दों को चूज़ करने की जो योग्यता होती है, जब व्यक्ति बात, बातें करता है तो उसको शब्दों को चूज़ करने की योग्यता भी इसके अंतर्गत आती है। देशिक योग्यता, ठीक है ना। उसके बाद शब्द प्रवाह यानी कि बोलने की योग्यता, अपनी फ्लुएंसी किस आधार पर बोलेगा, तर्क शक्ति का इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए, कहाँ पर किस तरीके से कितना बोलना है, कितना ठहरना है, कितना समझना है, कितना उसमें विवेक का इस्तेमाल करना है, तर्क शक्ति आ गई। स्मृति शक्ति, ठीक है। ये सारी जो योग्यताएँ हैं, सात योग्यताएँ, ये मौलिक कारक के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट आ जाता है बुद्धि का प्रतिदृश्य सिद्धांत। प्रतिदृश्य सिद्धांत जो है स्टूडेंट्स, ये थॉमसन महोदय ने दिया है। बुद्धि का प्रतिदृश्य सिद्धांत पूछा भी गया है एग्जाम में कि बुद्धि के प्रतिदृश्य सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो वो है थॉमसन। महत्वपूर्ण तथ्य देखिए इसके अंदर क्या है कि थॉमसन के अनुसार व्यक्ति का प्रत्येक कार्य निश्चित योग्यताओं का प्रतिदृश्य होता है। किसी भी विशेष कार्य को करने में व्यक्ति अपनी समस्त मानसिक योग्यताओं में से कुछ का प्रतिदृश्य के रूप में चुनाव कर लेता है। ठीक है, तो यहाँ पर प्रतिदृश्य का मतलब ये होता है कि जब भी कोई व्यक्ति किसी भी कार्य को करता है या कार्य को करने के लिए जाता है तो उस कार्य को करने के लिए वो उसकी छवि जो है वो अपने अंदर निहित कर लेता है। जैसे किसी भी विशेष कार्य को करने में व्यक्ति अपनी समस्त मानसिक योग्यताओं में से कुछ का प्रतिदृश्य के रूप में चुनाव कर लेता है, यानी कि वो उसकी पिक्चर जो है, उसकी इमेज जो है उसके मस्तिष्क पर आ जाती है, जिसके आधार पर वो समझ जाता है, वो सोच लेता है कि मुझे किस तरीके से इस चीज़ को हैंडल करना है।
नेक्स्ट आ जाता है आपका तरल व ठोस बुद्धि का सिद्धांत। तरल व ठोस बुद्धि का सिद्धांत के जो प्रतिपादक है स्टूडेंट वो है रेमंड वी कैटल। ठीक है, 1971 में सिद्धांत आया था। इन्होंने इसके दो प्रकार बताए हैं, सामान्य बुद्धि का वर्णन दो प्रकार में किया है, पहला तरल और दूसरा ठोस। तरल को इन्होंने फ्लूइड कहा है, ठोस को इन्होंने क्रिस्टलाइज्ड कहा है। ठीक है, तरल सामान्य योग्यता को इन्होंने जी फैक्टर, यानी कि जो सामान्य योग्यता है इन्हें इन्होंने जी फैक्टर बोला है। तरल सामान्य योग्यता दो योग्यता इन्होंने बताई हैं, तरल सामान्य योग्यता और दूसरी ठोस सामान्य योग्यता, जो अभी हमने पीछे डिस्कस की है। तरल सामान्य योग्यता के अंतर्गत ये क्या कहना चाहते हैं कि यह वंशानुगत कारकों पर निर्भर करता है, यानी कि ये बालक जो तरल फैक्टर होते हैं, जो सामान्य फैक्टर होते हैं बुद्धि के अंदर, वो वंशानुगत यानी कि हेरिडिटी से अफेक्टेड होते हैं। इसमें ये कहते हैं कि यह मुख्य रूप से संस्कृति युक्त गति स्थितियों तथा नई स्थितियों के अनुकूलता वाले परीक्षणों में पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है आपका ठोस सामान्य योग्यता। ठोस सामान्य योग्यता को इन्होंने क्या कहा है कि यह अर्जित कारकों पर निर्भर करती है, यानी कि वे कारक जो बालक सीखता है समाज में, पर्यावरण में अंतक्रिया जब करता है तो अंतक्रिया करने के बाद जो कुछ वो सीखता है, बाहर से नया ज्ञान जो लेता है, वो ठोस सामान्य योग्यता के अंतर्गत आता है, जिसे उन्होंने जीसी फैक्टर भी बोला है। जीसी फैक्टर के अंतर्गत क्या आता है कि अर्जित सांस्कृतिक उपलब्धियाँ, कौशलताओं तथा नई स्थितियों से संबंधित वाले परीक्षण इसके अंतर्गत आते हैं। अब आ जाता है आपका नेक्स्ट सिद्धांत है पदानुक्रमित बुद्धि का सिद्धांत। पदानुक्रमित बुद्धि के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं स्टर्न, बर्ट और वर्नन, जिन्होंने ये सिद्धांत दिया है वो 1965 में दिया है। <clears throat> बर्ट व वर्नन ने मानसिक योग्यताओं को चार स्तरों में विभाजित किया है। कौन कौन से हैं वे स्तर? पहला है सामान्य मानसिक योग्यता, दूसरा है मुख्य समूह कारक, तीसरा लघु समूह कारक और चौथा है विशिष्ट मानसिक योग्यता। यानी कि इन्होंने चार फैक्टर बताए हैं, सामान्य मानसिक योग्यता, मुख्य समूह कारक, लघु समूह कारक और विशिष्ट मानसिक योग्यता। ये चार फैक्टर्स स्टूडेंट याद कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन कई बार बन चुका है एग्जाम में। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं त्रिआयाम बुद्धि का सिद्धांत। त्रिआयाम बुद्धि का सिद्धांत क्या है स्टूडेंट, कि ये सिद्धांत के प्रतिपादक थे गिलफोर्ड महोदय। गिलफोर्ड ने ये सिद्धांत जो है पहले सबसे पहले 59 में आया था, फिर इसके बाद इस सिद्धांत में कुछ चेंजेस हुआ 61 में, और फिर उसके बाद थोड़ा फिर बाद में इसमें समय के आधार पर चेंज किया गया 67 में। तो इस सिद्धांत को त्रिआयामी सिद्धांत कहा जाता है। इस सिद्धांत को तीन आयाम इसके अंदर होते हैं। वे कौन-कौन से आयाम हैं? देखिए, उसमें सहयोगियों में तीन मानसिक योग्यताओं के आधार पर बुद्धि की संरचना की व्याख्या की है। कौन-कौन सी है संरचना पता करते हैं।
देखिए, सबसे पहले है उन्होंने बुद्धि कारकों को तीन श्रेणियों में बांटा। पहला है संक्रिया, दूसरा है विषय वस्तु, पहला संक्रिया है, दूसरा विषय वस्तु और तीसरा है उत्पाद। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि त्रिआयामी जो सिद्धांत है उसके अंदर कौन-कौन से फैक्टर्स हैं। तो तीन फैक्टर है, संक्रिया यानी कि ऑपरेशन, दूसरा विषय वस्तु कंटेंट, तीसरा है उत्पाद यानी कि प्रोड्यूस प्रोडक्ट्स। तो इसके बाद आ जाता है उन्होंने पांच संक्रियाएं, देखिए इनके अंदर पॉइंट्स भी पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर। उन्होंने पांच संक्रियाएं, चार विषय वस्तु और छह उत्पादों की खोज की और कहा कि बुद्धि five multiply by four multiply by six is equal to one twenty मानसिक योग्यताओं का योग हो सकती है। ये क्वेश्चन भी एग्ज़ाम में बीएड में और बीटीसी में एंड यूपी टेट में और सी टेट में मैंने देखा हुआ है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है कि जो त्रिआयामी सिद्धांत है उसके अंदर कितनी, कितने फैक्टर्स काम करते हैं। तो टोटल इसकी संख्या पूछ ली जाती है। अगर नंबर से पूछेंगे तो वन टू थ्री करके इस तरह से तीन फैक्टर इसके अंदर होते हैं और इन तीनों फैक्टर के अंदर जो काम करते हैं वन ट्वेंटी फैक्टर करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। बहुबुद्धि सिद्धांत। बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया था? बहुबुद्धि सिद्धांत जो है ये हावर्ड गार्डनर ने दिया। इन्होंने बुद्धि को इस सिद्धांत को समझने के लिए इसे आठ क्षेत्रों में विभाजित किया है। ठीक है, हावर्ड गार्डनर के द्वारा बहुबुद्धि सिद्धांत दिया गया है। इन्होंने भी बुद्धि को विभिन्न तत्वों यानी कि बहुत सारे तत्वों का योग बताया है। तो किस तरीके से बुद्धि काम करती है ये देखेंगे हम यहाँ पर। वे आठ तत्व कौन-कौन से हैं जो इन्होंने बताए हैं। सबसे पहला भाषागत, यानी कि जो भी व्यक्ति भाषा में पारंगत होगा वो इन तत्वों के अंतर्गत आएगा। तार्किक, गणितज्ञ, दैशिक, संगीतात्मक, ठीक है, शारीरिक गति संवेदी, अंतर्व्यक्ति, अंतर्व्यक्ति और प्रकृतिवादी। ये आठ फैक्टर जो हैं बहुबुद्धि सिद्धांत में हावर्ड गार्डनर के द्वारा दिए गए हैं। स्टूडेंट, अगर आपको मेरे द्वारा दिए गए ये नोट्स मेरे द्वारा प्रदान की जा रही है, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है, तो आप इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। ताकि शेयर इसलिए करें ताकि मुझे और अच्छी वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिले। लाइक भी ज़रूर करके जाइएगा। उसके अलावा सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको समय से होती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।